तो ही गाइस देख सकते हैं मेरे पास equities bank मतलब new x banks मैंने जो new x bank में account बनाया था वहाँ से गाइस मेरे को passbook और checkbook receive हो चुका है तो यह guy's कैसे receive हुआ आज कि विडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप अपने passbook और checkbook को मंगवा सकते हैं आपने भी new x bank में account open किया है तो guys काफी simple step है आपको क्या करना है बस आपको internet banking open करके अपने sign को update कर देना है अगर sign वहाँ से update नहीं होते तो आपके जो भी नजदी की equities bank का branch आपको वहाँ पे visit करके अपने pen card, adhar card के साथ वहाँ पे जाके आपको अपने sign को जो वहाँ पे दे देना है, sign दे देना है आपको वहाँ पे एक से दो दिन के अंदर आपका update हो जागा, then आपका जो checkbook आपके address पे within 327 days के अंदर भेज दिया जागा, तो guys मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके का envelope आये था, guys मेरे पास दो envelope आये थे, दो no envelope में मतलब मेरे पास दो अलग-अलग checkbook आया, पता नहीं क्यूं दो checkbook आया है, तो मैं security purpose के लिए जो इसके address है, वो आपको शो नहीं करने वाला हूँ, तो guys कुछ इस तरीके का look में आपको checkbook देखने को मिल जाएगा, जहां पर नीचे लिख रहा है, saving account checkbook for local and intercity payments, तो guys इस तरीके का कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, checkbook तो checkbook आप देख सकते हैं, मतलब इस तरीके look में देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर checks के number दे रखे हैं, देखिए यहाँ पर मेरा नाम भी mention है, तो guys checkbook को करता हूँ side में, और आपको passbook का look दिखा देता हूँ, तो passbook का कुछ इस तरीकी के look में आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ भी अभी mention नहीं है, यह बिल्कुली blank passbook है, तो guys यहाँ पर आपको passbook को मतलब की लेके जाना है, अपने नस्धी की branch में, तर यहाँ पर आप पूरा जो भी print अपना statement है, वो यहाँ पर निकलवाज सकते हैं, तो guys अगर आपको यह video पसंद आए, तो इस video को like और channel को subscribe कर सकते हैं, कर सकते हैं,